हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Naukri for you पे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे कि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ वंडरफुल अपॉर्चुनिटीज़ की जो कि आप सबके लिए यूज़फुल होने वाली है। तो आप ये वीडियो अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं जिससे कि उन्हें भी इस अपॉर्चुनिटी का पता लग सके। तो जो हमारी पहली अपॉर्चुनिटी है वो है HackerRank की तरफ से। HackerRank हायर कर रही है Product Manager Intern. तो ये जॉब रोल के लिए जो टाइम दिया गया है वो थ्री टू सिक्स मंथ्स होने वाला है, जैसा कि आप देख सकते हो। जॉब लोकेशन दिया है बैंगलोर कर्नाटका, बट जैसा कि आपको पता है अभी सिचुएशन ठीक नहीं चल रही है कोविड की वजह से, तो सब कुछ वर्चुअल ही होगा। ओके, और HackerRank की बात करें तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, बहुत ही फेमस कोडिंग का प्लेटफॉर्म है, स्किल बेस्ड हायरिंग प्लेटफॉर्म है, राइट। और आपको क्या काम रहेगा as a Product Manager Intern, so analyzing and understanding customer behaviour to come up with the right solutions, following a structured approach while solving problems, communicating with relevant stakeholders on a weekly basis to keep them abreast of your plan and validate your ideas, right. अगर बात करें कि क्या रिक्वायरमेंट्स है इस जॉब रोल के लिए, इस इंटर्नशिप के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स है, तो prior software development experience, clear and structured thinking, good understanding of data structures, a good idea about design and user experience, good communication skills, cheerful and self-motivated individual. तो इस रोल के लिए ये सारी रिक्वायरमेंट्स है जो कि मेंशन की गई हैं। अब बात करें लाइफ की, तो life as an intern at HackerRank, अगर आप इसके बारे में और जानना चाहते हो इसको आप एक बार गो थ्रू कर सकते हो। तो आप, आप इस जॉब को LinkedIn के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हो, जैसा कि यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। अदरवाइज आपको सिंपली ये फॉर्म फिल करना है जहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, अपना ईमेल, ईमेल वही मेंशन करें जो कि आप फ्रिक्वेंटली यूज़ करते हो, अपना फ़ोन नंबर, लोकेशन और रिज्यूमे अटैच करना है, अपना डिग्री मेंशन करना है, यहाँ से आप चूज़ कर सकते हो। Discipline, start date, end date mention करना है अपना डिग्री का। और यहाँ पे वो पूछ रहे हैं कि क्या आप थ्री टू सिक्स मंथ्स की फुल, फुल टाइम इंटर्नशिप के लिए अवेलेबल हो, लाइक आपका कॉलेज अलाउ करता है, तो यहाँ से आप यस नो सेलेक्ट कर सकते हो। ये क्लियरली मेंशन है कि अगर आपका कॉलेज अलाउ नहीं कर सकता, नहीं करता है तो आपको अप्लाई नहीं करना। यहाँ पे आप अपनी LinkedIn प्रोफाइल दे देंगे। मेक श्योर कि देखिए अगर आपकी LinkedIn प्रोफाइल अच्छे से बनी होगी तो आपकी शॉर्ट लिस्ट के चांसेस बढ़ सकते हैं, तो उसको अच्छे से अपडेट करके रखें। अगर कोई वेबसाइट है आपकी, कोई पोर्टफोलियो बनाया आपने, तो आप वो भी यहाँ मेंशन कर सकते हो। अगर आपको कोई वर्क एक्सपीरियंस है जैसे कि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फील्ड में या कुछ भी आपने टेक्निकल वर्क किया है तो आप उसको भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हो और फिर एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हो। तो ये जो हमारी opportunity है ये हमारे 21, 20, 22 बैच के लिए है, राइट। अब बात करते हैं दूसरी opportunity की, ये भी हमारी HackerRank की तरफ से ही है। तो HackerRank हायर कर रही है Technical Content Engineer Intern.
इसमें टाइम दिया गया है सिक्स मंथ, तो सिक्स मंथ के लिए हायरिंग कर रही है। और यहाँ पे मेंशन भी है कि ये six month full time internship है जो कि जुलाई दिसंबर, जुलाई से स्टार्ट होगी और दिसंबर इक्कीस तक चलेगी। और उन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि तभी अप्लाई करिए अगर आप एक फुल टाइम इंटर्नशिप के लिए अवेलेबल हैं। यहाँ पे HackerRank के बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन दिया गया है तो आप इसको पढ़ सकते हैं। Life as an intern at HackerRank, इसको भी आप गो थ्रू कर सकते हैं कि कैसा क्या एनवायरनमेंट रहने वाला है। ओके फाइन। सो अगर आप इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड हो तो आपको क्या करना है, या तो आप LinkedIn से अप्लाई कर सकते हो जैसा कि यहाँ ऑप्शन है, या फिर आप अपना यहाँ पर फर्स्ट नेम दे दो, लास्ट नेम, अपना ईमेल एड्रेस, अपना फ़ोन नंबर, लोकेशन, अपना रिज्यूमे अटैच कर देना है, अपना डिग्री चूज़ करना है, डिसिप्लिन चूज़ करना है, अपना डिग्री का start to end date mention करना है, और क्या आप एक six month full time internship के लिए अवेलेबल हो। तो अगर आप अवेलेबल नहीं हो, अगर आपका कॉलेज अलाउ नहीं करता है तो आप इस इंटर्नशिप के लिए अप्लाई मत करना। वेबसाइट अगर आपकी कोई हो तो आप उसको मेंशन कर सकते हैं, और अगर आपको कोई एक्सपीरियंस हो, कोई वर्क एक्सपीरियंस हो तो उसको भी आप मेंशन कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हम बात करने वाले हैं दूसरी अपॉर्चुनिटी की जो कि हमारी है Micro Focus की तरफ से। सो Micro Focus हायर कर रही है Software Engineer - Java, राइट। जैसा कि आप देख सकते हो हु वी आर, तो यहाँ पे Micro Focus के बारे में कुछ जानकारी दी गई है, जैसे कि it is one of the world's largest enterprise software providers delivering the mission critical software that keeps the digital world running. We combine pragmatism, discipline, and customer-centric innovation to deliver trusted, proven solutions that customers need in order to succeed in today's rapidly evolving marketplace. That's high-tech without the drama. Responsibilities की बात कर लें कि एज अ Software Engineer आपकी क्या-क्या जिम्मेदारी होने वाली है, तो आपको कोड एंड प्रोग्राम्स इन्हेंसमेंट करना पड़ेगा, अपडेट्स करना पड़ेगा, कोड में कुछ पोर्शन को चेंज करना पड़ेगा, and sub systems of system software including operating system, compilers, networking, utilities, databases and internet related tools. Executes established test plans and protocols for assigned portions of code, identifies logs and debugs assigned issues, develops understanding of and relationship with internal and outsourced development partners on software system design and development, participate as a mentor of project team of other software systems engineers and internal and outsourced development partners to develop reliable, cost-effective and high-quality solutions for low to moderate complex products. Education की बात कर लें तो एजुकेशन और एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड के लिए उन्होंने मेंशन किया है कि आपके पास एक बैचलर या मास्टर डिग्री होनी चाहिए कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन सिस्टम और इक्विवेलेंट में। और बात कर लें कि एक्सपीरियंस तो ज़ीरो टू टू ईयर्स, तो अगर आप, अ, ट्वेंटी वन बैच से हो, ट्वेंटी ट्वेंटी बैच से हो और ट्वेंटी नाइनटीन बैच से हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो।
नॉलेज की बात करें तो नॉलेज में मांगा गया है कि एक्सपीरियंस और understanding of software systems, design tools and languages, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, एनालिटिकल स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, understanding of design for software system running on multiple platform types, understanding of basic testing, coding and debugging procedures, और अच्छा written and verbal communication skills होनी चाहिए और आपको इंग्लिश अच्छे से बोलना आना चाहिए। तो अगर आप इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड हो तो आप डेफिनेटली इसको अप्लाई कर देना, राइट। नेक्स्ट जो अपॉर्चुनिटी है हमारी वो है हमारी amazon की तरफ से। सो amazon हायरिंग कर रही है Programmer Analyst के लिए, ठीक है। बेसिक क्वालिफिकेशन के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, आप इसको एक बार पढ़ सकते हैं कि क्या रोल होने वाला है एज अ Programmer Analyst, क्या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होने वाली हैं। वो बेसिक क्वालिफिकेशंस की बात करें तो बेसिक क्वालिफिकेशन में मेंशन है कि बैचलर्स इन सी एस और related field with zero to five years of experience. तो अगर आप ट्वेंटी बैच से हो, ट्वेंटी वन बैच से हो, नाइनटीन से हो, एटीन से हो, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। नॉलेज ऑफ स्क्रिप्टिंग लैंग्वेजेस जैसे कि S Q L, Perl, Python, X M L और रूबी, अगर इसमें से आपको एक भी आता है तो ये भी आपके लिए अच्छा होने वाला है। Ability to write code in C, C plus plus और जावा, आपको इनमें से किसी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोड लिखना आना चाहिए। Ability to understand functional technical specifications and analyze data, strong organizational and problem solving skills with great attention to detail, including the ability to track multiple test executions simultaneously and synthesize the result, right? So ये थे हमारे बेसिक क्वालिफिकेशंस। तो जो भी रोल के लिए आप सुटेबल फील कर रहे हो, जो भी रोल आपके स्किल सेट से अलाइन कर रहा है, तो मेक श्योर कि आप उस जॉब को अप्लाई कर दो। थैंक यू इस वीडियो को देखने के लिए और stay safe, stay healthy. Thank you everyone.